नमस्कार, welcome to world affairs, मैं हूं Prashant Dhawan. Now recently Donald Trump से पूछा गया कि जो आज के समय समीकरण बन गए हैं बिटवीन China और Taiwan, आपके हिसाब से China अब क्या करेगा? तो इनका जवाब यहाँ पर यह था कि China मोस्ट प्रॉब्ली अटैक कर देगा Taiwan को जैसे ही Olympics खत्म होते हैं 2022 के। ये donald trump की स्टेटमेंट थी कि China भी बस वेट कर रहा है 2022 के beijing winter olympics का। जैसे ही Olympics खत्म होते हैं आप देखेंगे कि कुछ ही महीनों में हो सकता है कि China अटैक करना स्टार्ट कर दे। मगर ये अटैक ऐसा नहीं है कि एक फुल ऑन अटैक होगा, पॉसिबिलिटी है कि China पहले ब्लॉकेड करना स्टार्ट कर दे Taiwan का, जैसे इन्होंने किया था 1956 में। डिस्कस करेंगे यहाँ पर कि क्या पॉसिबिलिटी है, Trump ने यहाँ पर कहा क्या है और Trump बार बार यहाँ पर ये क्यों कह रहे हैं कि they no longer respect us. They से ऑफकोर्स इनका मतलब है यहाँ पर China की बात कर रहे हैं, China की कम्युनिस्ट पार्टी की बात कर रहे हैं। तो डिस्कस करते हैं इस टॉपिक को, मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे क्वेश्चन पूछूंगा कि फॉर्मासा, फॉर्मासा एक पुराना नाम है इनमें से किस देश का? जापान, China, Taiwan या फिर वियतनाम? कमेंट सेक्शन में करो आंसर, सही उत्तर मैं आपको दूंगा वीडियो के एंड में। Now Trump ने पहली बात तो यहाँ पर यह कहा है कि जब मैं प्रेसिडेंट था तब China इस तरीके से Taiwan का एयर स्पेस वॉयलेट नहीं करता था, और काफी हद तक मैं कहूंगा Trump की स्टेटमेंट सही भी है। आप अगर सोच कर देखें, Trump बार बार ओपनली ये कहते थे कि वुहान वायरस है, ये China वायरस है, काफी ज्यादा इनकी स्टेटमेंट्स प्रोवोकेटिव थी, मगर तब भी कभी भी आपने ये नहीं देखा कि इसके रिस्पॉन्स में China ने बड़े स्केल पर Taiwan का जो एयर स्पेस है ये वॉयलेट करना स्टार्ट कर दिया। जो Taiwan पे अग्रेशन है China का, ये एक्चुअली काफी हद तक बढ़ गया है जब से जो बाइडन पावर में आए हैं। और ये बात Trump ने बोली कि they no longer respect us. ये सब आज के समय जो China कर रहा है इसका बहुत बड़ा रीजन है अफगानिस्तान। अफगानिस्तान में जिस तरीके से एक आप कह लीजिए एम्बेरसिंग वे में यूएसए ने पुल आउट किया, अपने वहां पर वेपन्स छोड़ दिए, तालिबान ने with in hours take over कर लिया, ये सब देख के China के हौसले काफी हद तक बुलंद है कि यूएसए अब उस टाइप की सुपर पावर नहीं रहा जो एक टाइम पे हुआ करता था। और ये बात इन्होंने यहाँ पर ऐड करी है। और बाय the way आपको समझना होगा कि ये उस व्यक्ति की स्टेटमेंट है जो सिर्फ एक साल पहले यूएस प्रेसिडेंट का ऑफिस संभाल रहा था। तो Trump ने यहाँ पर यह कहा है कि the Chinese watched Afghanistan, they watched our generals not knowing what they were doing, और इसलिए आज के समय इनको काफी कॉन्फिडेंस है कि Taiwan का एयर स्पेस वॉयलेट करते रहो, यूएस जरा कुछ इसके रिस्पॉन्स में कर भी नहीं पाएगा। और सबसे इंटरेस्टिंग बात यहाँ पर यह है कि Trump की स्टेटमेंट एक ऐसे टाइम में आई है जब रिसेंटली Taiwan ने भी ये बात एडमिट कर ली है कि इनके ऊपर एक बहुत ही बड़ा मिलिट्री थ्रेट है, एक ग्रे मिलिट्री थ्रेट है। China ऐसा नहीं है कि ओवरऑल सीधा पूरे टापू पर कब्जा कर लेगा कुछ ही घंटों में, ऐसा नहीं होने वाला। पूरे टापू पे कब्जा करना बहुत ही लंबा पेनफुल प्रोसेस होगा। मगर यहाँ पर Taiwan ने खुद कहा है कि सबसे पहला काम China कर सकता है Olympics के बाद। ये स्टेटमेंट इनकी आई है नवंबर में कि सबसे पहले तो China मोस्ट प्रॉब्ली ब्लॉकेड करना स्टार्ट कर देगा इनके की हार्बर्स का, ताकि all together Taiwan cut off हो जाए from the rest of the world. इसको कहते हैं एक सीज। ना जो ये वर्ड है सीज, S I E G E, इसका हिंदी में मतलब होता है घेराव करना। आपने अगर पद्मावत मूवी देखी है तो वहां पर आपने नोटिस किया होगा कि किस तरीके से अलाउद्दीन खिलजी चित्तौड़ फोर्ट को सीज कर लेता है, वो घेराव कर लेता है पूरे पोर्ट का और वेट करता है कि कब जो सप्लाईज है, खाना पीना है उस किले के अंदर, वो खत्म हो जाए और वहां के लोग खुद बाहर आए। तो China की भी सिमिलर टाइप की यहाँ पर स्ट्रेटजी रहने वाली है। ये रिसेंटली करा Taiwan ने कि China मोस्ट प्रोबेबली क्या करेगा कि सीज यहाँ पर कर लेगा अपनी वॉरशिप से, अपने यहाँ पर फाइटर जेट से, ऑल टुगेदर Taiwan को कट ऑफ कर देगा फ्रॉम द इंटायर वर्ल्ड. उसके बाद Taiwan ना एक्सपोर्ट कर पाएगा ना इंपोर्ट कर पाएगा और ये स्टेटस हो सकता है कि China मेंटेन करे कई महीनों तक, इवन कई सालों तक। क्योंकि अभी के लिए आप अगर देखो तो ये आप नोट कर पाएंगे यहाँ पर, ये है Taiwan के जो इंपॉर्टेंट सी पोर्ट और कंटेनर टर्मिनल। टोटल Taiwan के पास सिर्फ पांच इंपॉर्टेंट सी पोर्ट और पांच टर्मिनल हैं। China को बस यहाँ पर इन सी पोर्ट से बॉम्बिंग करनी होगी और उसके बाद अपनी सेना यहाँ पे तैनात कर देंगे और फिर बस वेट करेंगे धीरे धीरे Taiwan के सरेंडर का। ये इनकी पॉलिसी रहने वाली है और सरप्राइज मत होइएगा कि अगर आज से एक दो साल बाद यही चीज आपको देखने को मिले। और जो ये सीज वाला सिनेरियो है ये धीरे धीरे बढ़ता हुआ देखकर जापान के जो पूर्व प्राइम मिनिस्टर है शिंजो आबे, इन्होंने भी रिसेंटली ये कहा था कि अगर China ने इन्वेजन करने की कोशिश करी और इस टाइप का सीज करने की यहाँ पर इन्होंने प्रयास किया तो ये China के लिए इकोनॉमिक सुसाइड होगा, क्योंकि इसके बाद सारे देश ऑल टुगेदर China के साथ ट्रेड करना बंद कर देंगे। अब इंटरेस्टिंग बात देखिए, जापान ने भी यहाँ पर जो अपनी टोन है धीरे धीरे चेंज करनी स्टार्ट कर दी है। ये लोग अटैक करने की बात इतनी कर नहीं रहे, ये लोग इस बारे में बात कर रहे हैं कि एक बार Taiwan का सीज हो गया उसके बाद यूएस और जापान ट्रेड को लेकर, सैंक्शंस को लेकर क्या करने वाले हैं। और आज के समय आप सब लोगों की जो जियोपॉलिटिकल समझ है ये भी इतनी बढ़ गई होगी कि आप समझ पाएं कि China को आज के समय सैंक्शंस और इकोनॉमिक यहाँ पर लॉस से कुछ इतना नुकसान होगा नहीं। फॉरेक्स रिजर्व इनके पास बहुत ज़्यादा है, तो ये एक बार को ब्लॉकेड करना है तो कर ही देंगे, सैंक्शन से ये लोग डरने वाले नहीं हैं। और इन द पास्ट China ऐसा कर भी चुका है। एक्चुअली China ने तीन बार करने की कोशिश करी थी, इनको एक बार सफलता भी हासिल हुई। मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ Taiwan स्ट्रेट क्राइसिस के बारे में। इधर Taiwan और China के बीच में जो ये पानी का रास्ता गुजर रहा है ना, इसको हम कहते हैं Taiwan स्ट्रेट। तो इनिशियली जब Taiwan सबसे पहले बना था तो ऑब्वियसली China ने यहाँ पर अपनी नेवी भेजकर इसको कब्जाने की कोशिश करी थी। इसको हम कहते हैं the first Taiwan strait crisis. ये हुआ था 1954 में और ये चला था 1955 तक। China ने ऑलमोस्ट पूरे Taiwan को घेर लिया था। China का मेन यहाँ पर जो टारगेट था वो था इनके टापू। हो सकता है कि आप में से कुछ लोगों को इसके बारे में ना पता हो, मगर Taiwan ऑलरेडी कुछ ज़मीन China को हार चुका है। 1956 तक China ने यहाँ पर अच्छे से घिराव करके Taiwan का ये जो यहाँ पर कुछ टापू थे जिन पर Taiwan का कब्जा था उसको कंप्लीटली टेक ओवर करके पार्ट बना दिया China का। और ये सब करने के दौरान इन लोगों का काफ़ी लॉस हुआ, कई इनके लोग मारे गए। और उसके बाद जब इन्होंने फिर से करने की कोशिश करी 1958 में, तब यूएस बीच में आ गया। उस वक्त Taiwan के करीब 500 सोल्जर्स मारे गए थे, 2200 सोल्जर्स इंजर्ड हुए, कम्युनिस्ट China के 460 सोल्जर्स यहाँ पर मारे गए, दोनों साइड काफी लॉस हुआ। और उसके बाद फिर China धीरे धीरे पीछे हटा। तो इन द पास्ट ये स्ट्रेटजी काम कर चुकी है, मोस्ट प्रॉब्ली सेम स्ट्रेटजी ये यूज करने वाले हैं 2022 के बाद। तो देखिए ओवरऑल चौथा Taiwan स्ट्रेट क्राइसिस आने वाला है, याद रखिएगा। इसके जो ये वर्ड्स यहाँ पे मैं यूज़ कर रहा हूँ यही वर्ड्स यूज़ किए जाएंगे बाद में जब ये सब स्टार्ट होगा। और क्वेश्चन यही आता है कि क्या जो बाइडन अफगानिस्तान की तरह यहाँ पर भी सरेंडर कर देंगे और ये कहेंगे कि हम कुछ कर नहीं सकते, Taiwan बहुत दूर है, या फिर ये लोग कुछ प्रोएक्टिव एक्शन लेंगे और जब China की शिप्स एक एक करके Taiwan के जो पोर्ट्स हैं उनको कब्जारी होगी तो क्या यूएस यहाँ पर China को ब्लॉक करने की कोशिश करेगा, even if that means going to war. ये देखना होगा, that will be very interesting to see. खैर वापस आते हैं अपने क्वेश्चन पे। फॉर्मासा पुराना नाम है इनमें से किस देश का? जापान, China, Taiwan या फिर वियतनाम? तो सही उत्तर यहाँ पे China नहीं है, सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन सी, जो आज के समय रिपब्लिक ऑफ China है, जिसको हम Taiwan कहते हैं। एक टाइम पे इसका नाम था रिपब्लिक ऑफ फॉर्मासा और इस टापू को भी कहते थे फॉर्मासा। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि लाइफ में अगर आप एक बार प्रॉपरली यूपीएससी एग्जाम के लिए प्रिपेयर करना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में जाओ, यहाँ पे आपको मिलेगा ये लिंक, इस लिंक पर करो क्लिक और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे Unacademy का यूनिक यूपीएससी कॉम्बो पैकेज, जिसके अंडर आप UPSC prelims, mains, optional, optional of course आपकी चॉइस का, फिलोसफी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, जो भी आपको चूज करना आप चूज कर सकते हैं। इन सब की तैयारी कर पाएंगे इकट्ठा इन अ सिंगल परचेज। ये सारे कोर्सेज अलग अलग परचेज करोगे ऑन Unacademy तो आपको फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ एक्स्ट्रा पे करने होंगे, तो यहाँ पे आपकी सेविंग होती है। इसके ऊपर एडिशनल डिस्काउंट आपको मिलेगा अगर आप यूज़ करते हैं यहाँ पे प्रोमो कोड PD10। तो अगर आपके पास अभी टाइम है, आप अभी कॉलेज में हैं, दो तीन साल का टाइम है, एक आपके पास टारगेट है कि दो तीन साल में एक प्रॉपर अटैम्प्ट दूंगा आईएएस एग्जाम के लिए, तो आप छत्तीस महीने या फिर चौबीस महीने का कोर्स कर सकते हैं purchase. So use the code PG10 and save your hard earned money. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.